मैं क्या बता दे क्या अभी रावन को जला के घर वापस ही गई थी मैं कि तभी पता चला कि पीछे से हर्दम मची और ट्रेन फूल स्पीड पर आई और कोई कह रहा था फाटक का है कोई कह रहा था कितने बंदे हैं कितने वो हैं तो फिर कमिशनर साब को फोन किया मैं वापस कितने पत्राव आ गया तो मुझे लगा कि जो बचे बचा सकते हैं उनको हस्पताल में रहके एक लिस्ट उनको पूरी फरस्टेट दे सकें उनको यह ना लगे कि उनको छोड़के जिसको जरूरत है आगे वाली ट्रीटमेंट की उसको दी जाएगी जिसको यहां रखा यह बड़ी हरानी की बात है इतना बुलस प्रशासन था और इतना ओर्गनाइस्था था कि समझी नहीं आया अब बता रहे हैं कि रेलवेज वाले ने नहां तो ट्रेन आइस्ता की और पता नहीं यह लोग ट्राक पे खड़के सेल्फियां ले रहे थे समझी नहीं आई बात क्या हुआ क्योंकि बड़े राम से प्रोग्राम खत्म हुआ गाड़ी में बैठे मैं निकली 15 मिनट बात मुझे फोन आता है कि वाँ पे मैडम ऐसा हो गया देखो अगर इन पे राजनीती करने की जरूरत है हर साल वहां पे दुशेरा होता है और इस पे हमने बिठाया उनको किसी को ट्रैक पे या हमने ट्रेन उनके ऊपर चढ़ाई हमारी लाके के लोग हैं हम मर रहे हैं उनके लिए तड़फ रहे हमरा गला बैठ गया है ढूंड दुशेरा मनाते थे तो भगवार ना करें ऐसा इंसिदेंट कभी किसी के साथ ना हो तो इस पे राजनीती सेखने वालों शरम आनी चाहिए रेलवेज को एकदम फोन किया तो उन्होंने कई ने तक आ की फाटक खुला था और हर साल यहां पे एक वार्निंग होती है क्योंकि हमारा सारा इलाका रेलवेज के आसपास ही होता है हमने छे जगाज रावन जलाए तो सारे रेलवेज का भी रेलवेज टाक के पास है पर उनको बहुत जरूरी था कि आगे देना कि यहां पे कितना इंसिदेंट हो रहा है वहां पे ट्रेन तो स्लो करें मतलब यह तो कभी न मैंने अभी न्यूज में सुना है, I think Captain साब ने 5-5 लाग की announcement की है उसके लिए, तो मैं details तो तभी जब सरकार की पुरी चिठी आजाए तभी बता सकती हूं.